अब अधिपूरी होने के बाव्यूत जमा करताओं का पैसा सही समय पर वापिस ना करने के मामले में मध्य प्रदेश के रीवा में सहारा इंडिया बैंक के कर्मचारियों के खिला मामला दर्ज होना सुरू हो गया है रीवा के मौगंज थाने में पुलिस के द्वारा साखा प्रवंधक के खिलाब धोखा धड़ी का मामला दर्ज किया गया है और मामले पद जाच की जा रही है बताया जा रहा है कि मौगंज थाना अंतरगत मजियार गाउनिवासी नंद कुमार मिस्रा के द्वारा अलग-अलग किस्तों में पांच लाख रुपए सहारा बैंक की मौगंज साखा में जमा किया गया था जमारास व्याज के साथ 2021 में खातेदार को वापस होनी थी और पीडि तब से लेकर अपनी जमारास वापस पाने के लिए सहारा बैंक का चक्कल लगा रहा था पर उसे उसका पैसा वापस नहीं मिला जिस पर फरियादी नंद कुमार मिस्रा के द्वारा मौगंज थाने में पहुच करे फाई आरदर्ज करवाई गए मौगंज पुलिस के द्वारा धारा 420 के तहत मामला दर्ज करके मामले को जांच में लिया गया है आपको बता दें कि मध्वरदेश में लगातार सहारा इंडिया बैंक में जमा करता जितने थे इन लोगों के द्वारा ज्यापन पत्र के माध्यम से और सिकाईद पत्र के माध्यम से सरकार से बार बार यह रिक्वेस्ट की जा रही है कि उनका पैसा वापिस दिलाया जाए वहीं समझ में जब सहारा इंडिया बैंक के जमा करताओं से बात की गई तो उनके द्वारा बताया गया कि वह लोग कई किस्तों में अपना पैसा जमा किये हुए हैं और 2018 से लेकर आज तक किसी का भी पैसा नहीं मिल रहा है पैसा वह लोग बैंक में जमा किये हुए थे जब कभी इमर्जंसी आएगा तो उसमें पैसे को निकाला जाएगा और वह उनकी जरूरत में काम आएगा लेकिन जरूरत में काम आना तो दूर की बात रही जमा करताओ को अब डर सताने लगा है कि उनका पैसा मिल पाएगा या फिर नहीं मिल पाएगा जब जब जबा करताओं के द्वारा ग्यापन पत्र सौपा जाता है धरना प्रजर्शन किया जाता है या फिर कोई उग्रांदोलन करनी की बात की जाती है तब सहारा इंडिया के तरब से एक लेटर जारी होता है और लेटर में साब तोर पर यह बताया जाता है कि आप सभी का पैसा मिल जाए पत्र के माध्यम से सरकार से सहारा इंडिया के खिलाब कारिवाही करने की बात की जा रही थी जिस पर अब रिवा के मौगंज धाने में सहारा इंडिया बैंक के साखा प्रवंधक के खिलाब कारिवाही की गई है और धोखा धड़ी का मामला दर्जी किया गया है पुलिस के द जांस के बाद जो तथे आएंगे उसके आधार पर कारिवाही की जाएगी जमा करता एक तरफ परिसान है कि उनका पैसा मिलेगा भी या फिर नहीं मिलेगा और अब सरकार के द्वारा और प्रसासन के द्वारा भी कारिवाही सुरू की जा चुकी है बहुत-बहुत झाल